नमस्कार स्वागत है आप सभी का तो रूबरू हुए हैं बड़ी ख़बर के साथ तो हिमाचल में विधाय के खिलाफ फायार दर्ज हो चुकी है वहीं विधाय के ओपर अशलील चैड करने वहीं लड़की को जान का खत्रा बताया जा रहा है क्या ख़बर रहने वाली है पूरी जानकारी आपके समक्स जुरूर साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश की ताज़ा ख़बरों को जानने के लिए करीपया चैन को अभी सब्सक्राइब करें तो बाचपा विधाय के खिलाफ एफ आयार दर्ज अशलील चैट का मामला लड़की ने बताया जान का खत्रा अक्सर अपने बियानों को लेकर विवादों में रहने वाले चुराहा विधानसबाक शेतर के विधाय खंसराज एक बार फिर विवादों में आ गए है इस बार उनसे विधानसबाक शेतर की लड़की ने उनके खिलाफ अशलील चाटिंग करने का रोप लगया इसको लेकर लड़की ने महिला थाना में भी एफ आयार दर्ज करवा दी है पुलीस ने लड़की की शिकायत पर एफ आयार दर्ज करके आगामी जान्mist भी शुरू कर दी है वहीं पुलीस को दी शिकायत में लड़की ने अपनी सरक्षा को लेकर भी चिंता जाहिर की है यह एफ आयार नुअगस्त को महिला थाना में दर्ज करवाई गयी है इसमें पुलिस ने लड़की के तीसा अदालत में 164 के तखत ब्यान भी दर्ज करवा दिये हैं अब पुलिस इस मामले में अगामे कारवाई को अंजाम दे रही है बता दें शोचल मीडिया में ये मामला काफी तेजी के साथ वारिल हो रहा है इसको लेकर जहां कॉंग्रेसी नेता बात्वा विधाय के खिलाफ कड़ी कार्वाई की मांग गर रहे हैं तो वहीं अन्य संस्थाओं की लोग भी इस मामले में बात्वा विधाय करने की मांग उठा रहे है जिस प्रकार से शोचल मेडिया में ये मामला वारिल हो रहा है उससे विधाय को काफी नुकसान हो सकता है क्योंकि कहीं न कहीं इस मामले की वज़ा से उनकी छबी पर बुरा असर पड़ सकता है इसका प्रुभाव उनके राजनेती करियर पर भी देखने को मिल सकता है पतादें पुलीस अधिक्षक अभीशेक यादव ने बताया कि लड़की ने विधाय के खिलाफ असलील चाटिंग करने को लेकर शिकायत दर्जगरवाई है पुलीस इस मामले में गहनता के साथ जांच कर रही है दूसरी तरफ चुडाहा विधायक हंसराज ने बताया कि कॉंगरेसी नेता उन्हें बदनाम करने को लेकर इस तरह की साजिश कर रहे है गल्त फार्मी की वज़ा से लड़की ने उनके खिलाफ शिकायत दर्जगरवाई थी अब लड़की अपनी शिकायत को वापस लेने के लिए त्यार हो गई है तो ये रही बड़ी खबर की बाचपार विधायके खिलाफ फाया दर्ज हो चुके है तो अशलील चैट का मामला रहा है तो लड़की ने दूसरी तरह अपनी जान को खत्रा विधायक से बताया है ये रही बड़ी खबर ताजा खबरों को जाने के लिए करीपिया चानल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद